पर मौझूद है स्वामी सुमेदान सरस्वती नजर आ रहे हैं और उनके साथ अलग लग जगों से पदा रहे हुए पीठा दीश्वर संत जी हाँ सनातन की परंपरा और हमारे देश की अगर रिवाज और रवायत को देखे तो इनका भी बहुत ज़्यादा महत हो जाता है राजस्थान सरकार की जो अब एक नई भूमी का देखने में सामने आएगी तो पर संतों का भी उसमें महतपूर्ण योगदान होगा उनके मार दर्शन की जरूरत होगी और उनके सम्मान को जिस तरह से यहां पर पेश किया गया है आमंत्रित करके वो भी बेहद खास यहां पर होने वाली हैं और देखिए जिसका जिक्र नहीं हम कर रहे हैं अगर टीवी स्क्रीन पर हमारे दर्शक देखें यहां गजेंद सिंग, शेखावत, केंद्रिय मंत्री और पूर मुक्य मंत्री अश्रोग गहलोत की तस्वीर और कैलाज चौधरी भी वहाँ पर खड़े हुए लेकिन जो गुफ्तबू हो रही होगी तो क्या चर्चा हो रही होगी और ये चर्चा तो क्या हो रही होगी ये खुदी जाने लेकिन उनके चेहरे के मुस्कान बता रही है कि दोनों मिले तो बड़े अधब से मिले मैं अगर निरंजन जी का ओडियो आप आएगा हमारे साथ स्टूडियो में जुड़े हैं तो निरंजन जी से बात करूँगा निरंजन जी ओडियो आपका अप होगा तो जड़ा बताईगा हम और भेहिमन तो कयास लगा ही रहे हैं ये क्या बात्चीत हो रही होगी देखिए रविंदर जी निश्चित रूप से मैं एक चीज आपको बताना चाहरा हूँ असो गैलो जी आज की तारिख में कांगरेस के उन चंद नेताओं में से हैं जो आप ये मान के चलिए उस परंपरा का निर्वेहन कर रहे हैं कि चाए आप सता में हो चाए आप जी से आपका मत भेद हो सकता है लेकिन आपका मन भेद नहीं है और आपने ये देखा होगा कि जिस तरीके से राजस्तान के अंदर पिछले एक साल से परदान मंतरी नरेंदर मोदी जी जब राजस्तान केंप करते थे राजस्तान के अंदर जब रहलियां करते थे उस टाइ है जिए हाँ सभी के चेहरे खिल खिलाए हुए है क्योंकि आज का दिन राजस्थान के लिए बेहत खास है और वसुद्र राजे भी यहां मंच पर विराजमान हो चुकी है और इस बीच के शब प्रसाद मौरे उत्तर है अब पर फर्देश के उक्प्मुक्यमंत्री यहां प राए हुए है और स्वागत किया गया यहां पर पूर्मुक्यद्री अशुर गेहलोत की तरफ से उनका तो इस मंच पर अब धीरे जीरे करके सभी मेहमानों के आने का सिलस्ला उनके विराजमान होने का सिलस्ला लगातार चल रहा है जी निरंजन जी आपने बताये निले के लिए सिर बात क्या हो रही होगी आप तो बैक्डरांड में चले गए पर पहुंच चुके हैं और देखे यहां नितिन गड़करी का जो राजस्थानी साफा और पगड़ी होती है उसके साथ स्वागत भव्वे तरीके से किया गया पुलो के गुल्दस्ते के साथ स्वागत किया अगर यहां से यही मानकर चला जाए कि सीधा एरपोर्ट से अब र रवाना होंगे अलबर्ट हॉल के इस जो समहरोस्थल है शपत गेहां समहरोस्थल है क्योंकि अब जादा वक्त ने बचा है और बारा बजग कर दस मिनट का वो वक्त क्योंकि बारा बजग कर तीन चार मिनट तो ही जो कैंब कभी भी अगले 5-7 मिनट के अंदर प्रधान मंत प्रदानमती नरेंद्र मोदी यहां लेंड कर सकते हैं जैपूर के स्टेट हैंगर में और फिर वो भी सीधा रवाना हो जाएंगा है बारा बजकर तीस मिनट पर वो यहां समहरोस्थल में पहुंच जाएंगा बिल्कोल रविंद्र आप्थी करें बारा बसकर तीन मेंट हो चुके हैं करीप करीब और बारा बसकर दस मिनट पर प्रदानमती नरेंद्र मोदी का जोयपूर पहुंचने का कारिकरम है जोयपूर एरिपोर्ट पर पहुंचेंगे और वहां से स्टेट हैंगर सीवे का सीधे अलबेट होल पर पहुंचेगा समारोस्तेल पर और जो तस्वीरें देखे दो बहुत महत्पूर्ट तस्वीरें हैं यह आपनों राजस्तान इसे ही करते हैं और अशोग गयलोत अक्सर कहा करते थे मैं थांसों दूर नहीं जब वसंद्रा राजी ने शपत लीती पहुंचे थे और आज जब भजनलाल शर्मा बारतिय जन्रता पार्टी के मुख्यमंत्री के तौर पर शपत ले रहे हैं तब भी अशोग गयलोत यहां पर मौझूद है जिया बिलकुल और यह हमने पूछा वीदा पहले राजकबार शर्मा से उन्होंने अपनी तरीके से जानकारी क्या था यही कहा था कि पूर्बुख्यमंत्री शोग गयलोत उसमें शिर्कत करेंगी और कौन से कॉंग्रेस यहां पर आएंगे अच्छा रोशन का रुख करते हैं स्टेट हैंगर पर मौझूद हैं क्योंकि प्रधान मंत्री कुछी देर बाद यहां पर जानकारी का रोशन एक पूर्साद पर आएंगे लिए्गान मंत्री कुछी में बाद एक प्राश धान मं जाएंगे ऑनि यहां पर आएंगे और का रखते हैं वाते हैं पूर्णीव